नमस्कार दोस्तों यह आप देख सकते हैं टी-एस प्रोजेक्टर है न्यू मॉडल आया हुआ एगा Android प्रोजेक्टर है दोस्तों यह Android 11 है ठीके दोस्तों फॉल HD 1080p प्रोजेक्टर है 4500 Luminense है इसका पीछे connectivity में आपको दिखा देता हूँ जो कि मैंने भी power cable दो मैंने लगा दियेगी इसमें एक pen drive भी लगा दिया है USB port दिया है यहाँ पर और यहाँ पर aux का दिया आपका home ट्रेटर गरा कनेक्ट हो जाएगा प्लस HDMI दिये ओके दोस्तों यहाँ पावर का switch भी दिया हुआ एगा model का जो नाम है दोस्तों free style हैगा प्रोजेक्टर का model है यहाँ पर keystone दिया हुआ आपको ठीक है दोस्तों अभी अपन on करके देखते हैं इसको यह देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर मैंने on कर दिया प्रोजेक्टर थोड़ा dark कर देते हैं रूम को कि जैसा मैंने आपको बताया दोस्तों pen drive तो मैंने इसमें पहले ही लगा दिया था बागी मैं आपको इसमें वीडियो और दिखा देता हूं इसमें कर देख सकते हैं कर देख सकते हैं सो इंच का स्क्रीन साइज बना हुआ है दोस्तों पिच्चर वालट यह आप देख सकते हैं और दोस्तों मेरे इस रूम के अंदर कोई अलग से स्क्रीन नहीं लगा है मैंने आपको पहले भी बताया था क्योंकि जो भी मैं प्रोजेक्टर इस पर चलाता हूंगा वह पूरा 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 जो है जो कलर है रूम का वह एक जेता हैगा कोई अलग से स्क्रीन नहीं लगा है ना मैंना वाइट किया यह देख लो आप उपर नीचे कहीं भी एक जेता ही कलर रहेगा दोस्तों इसका वॉल्यम मैं मुट कर देता हूं दोस्तों दोस्तों मैं और भी वीडियो आपको प्ले करके इसमें दिखा देता हूं आपको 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 आपक झाल झाल प्रोजेक्टर यहां पर होने दोस्तों यहां रखा हुआ प्रोजेक्टर झाल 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 झा झाल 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 जादा जानकारी के लिए और प्रोजेक्टर पर्चेस करने के लिए आप मुझे कॉंटेक्ट कर सकते हैं दोस्तों मेरा कॉंटेक्ट नमबर आपको यूटुब पर ही मिल जाएगा वीडियो देखने के लिए धन्याबाद दोस्तों झाल झाल